तो तुमने एक तरफ साइड में सोचे के साइड में खड़े कर दी है अच्छा तो पूरी साइड में आगा सक्या हूं कितने बजे का टाइम था हूं सभी डरार को एक मैसिज देना चाहती हूं कि बहुत हिसाफ से गाड़ी चलाना चाहिए घाट के अंदर यह देखते हैं ऐसा आवर टेक करना नहीं चाहिए ना उंगु नहीं करना चाहिए उसको शेर नीदबाना चीए चरते समय उतरते समय नीदबाना चीए अब सलाम अलेकुम अदाब जो आप देख रहें एक अजंटा शहर के जो घाट है घाट के उपर एक गाड़ी जो बस वाले ना ओटेक करा तो जान का कुछ नुकसान नहीं हुआ इसमें सिरीफ गाड़ी का थोड़ा बद नुकसान हुआ निकालने का अठरा वनीस अजार र चलना चाहिए सेट डबा के चलना चाहिए तो आपने इस तरीके का जो सामने आलेका जो नुकसान हुआ अठरा वनीस अजार का निकालने का इसको खर्चा लगा तो मेरी आप लोगों से बिलकुल यह रिक्वेस है कि भाई इस बहुत सो समझ के अजंटा शहर के जो घाट है उसका काम चालो है जो सामने आपको जिसी भी आ रहा है अजंटा का जिसी भी है तो मेरी आप से रिक्वेस है कि भाई अजंटा के घाट में आप भी जब भी ड्रावरिंग कर रहे है कहीं भी आपने इंदुस्तान के अंदर कहीं भी अगर घाट के अंदर आप तो इस तरीके के मुश्किलात का सामना करना पड़ता है इनको टाइम भी जाता है और उनके गाड़ी का भी नुकसान होता है तो आपने बहुत समझ के बहुत एतियास से गाड़ी चलाना चाहिए क्योंकि इसको जो अवाटेक बसने करा था चार दिन पहले का वीडियो ही है क् लेट होगे उसको डालने के लिए एक किरन से लगए किरन जो किरन सामने नजर आ रहा है आपको तो इस किरन का सत्रह से अठ्रह अजार रोपे खर्चा आया उसको गाड़ी को निकालने के लिए और गाड़ी को कुछ नहीं हुआ है और उसमें नजान का नुकसान हुआ शिर और ट्राफिक भी जाम होरा इसमें क्यूνकि क्यूंकि काम चालो है वाई एक site जो काम चालो है इस तो मेरे आपसे request है जब एक ही गाड़ी पास हो सकती जहाँ काम चालो हो पैट डालने का वहाँ एक गाड़ी पास हो सकती है आपने घरबर नहीं करना चाहिए एतियास से गाड़ी चलाना चाहिए अराम से जो अराम से निकल जाना चाहिए क्योंकि आपको अगर घरबर करें तो पूरे घाट में ट्राफिक जाम हुआ और उसमें जो एमरजेंसी पेशन आते उनको भी दिक्कत हुएंगी आपको भी पर मेरे बिल्कुल आपसे हुएं अजंता के घाट में वह सोस समझ कि घाड़ी चलाना चाहिए आपको आपको एक घाट में एक दूसरे की हल्प करके चलना चाहिए आप ने पादास से चलना चाहिए क्या बोलना चाहिए तुम्हारी नीचे गए उसके बारे में बस वाला कितने बजी की बात है इतुए 7But lake 8 बजी की बात है एक बस वाले ने सामने आधवाले ने इनको आपहर टेप करा और इस तरिकिक देगए तो मेरे भाई सभी से गुजारी से मेरी कि जब आप आवाटेक कर रहे हैं दूसरे सामने आले के बारे में भी सोचना चाहिए कि इस तरीके का गाड़ी का नुपसान होता है और अच्छा जान का कुई सोचना चाहिए क्योंकि नशी की आलत में आपने बिलकुल गाड़ी नहीं चलाना चाहिए इस तो माशालला आपने इसाफ से इत्यास से गारी चलाना चाहिए अजन्टा शेहर के गाड़ में बारिश का पैप का काम चालो है और उसकी सैट का भी काम चालो है जो आपको सामने नजर आएगा तो मेरी आप लोगों से बिलकुल यह रिक्वेस है कि भाई आप लोगों ने एक दूसरे की सोचना चाहिए क्योंकि आप डरा हो रहे सभी डराओर के बारे में सोचना चाहिए आपने बिलकुल में बार बार आपको यह वजद बड़ा हो नशी की आलत में आपने गाड़ी नहीं चलाना चाहिए अपने परिवार के बारे में सोचना चाहिए कहीं भी आ एक्सिडन होता है और किसी अपने घरियों वालों को तकलिव होती है तो मेरी आप से आप से बार-बार रिक्वेस्ट है कि अजंटा शहर के घाट में और अजंटा की उस ओपन हो चुका है आपने जब घुमने आए तो बहुत एतियास से इसाफ से गाड़ी चलाना चाहिए क् इस तरीके से जो पूरी गाड़ी पास हो न दे रहा है तो मेरी आप से इसी तरीके से अजंटा के घाट में अभी अबी अभी ट्राफिक जाम हुआ इस तरीकी गाड़ी फेल हुई हर टेम अजंटा के शहर के जो घाट में हर टेम गाड़ी फेल होती है तो आपने बहुत एतियासे इस तरीके के भाई ने जो समझदारी बताया तो आपने भी इस तरीकी की समझदारी बताना चाहिए इसी तरीके से अच्छे से अच्छा वीडियो अपलोड करते रहेंगे आपके सब्सक्राइब में अजंटा ने उसको लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो आपसे बिल्कुल यह रिक्वेस्ट है एक समाज सेवाए लोगों की मदद करना है आपने देखे हुए फेस्बूक पे वार्सप के उपर एक्सिडन होना है तो कितनी मुश्किलात का साम करो सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज्यादत ज्यादा अपने भाईयों में दोस्तों में शेर करना चाहिए और वीडियो कमेंड में कैसा लगा यह आपको बढ़ाए आपको